सीबीआई और ईडी जैसी केंद्रीय एजेंसियों के मनमाने इस्तेमाल को लेकर चौदह विपक्षी दलों की याचिका Supreme Court ने खारिज कर दी है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली बेंच ने बुधवार को कहा कि राजनेताओं के लिए अलग से गाइडलाइन नहीं बनाई जा सकती। विपक्षी दलों ने कोर्ट की इस टिप्पणी के बाद अपनी याचिका वापस ले ली है। Supreme Court में चौदह विपक्षी दलों की याचिका खारिज हो गई है। सीबीआई और ईडी के मनमाने इस्तेमाल का आरोप था। सीजेआई ने कहा कि अलग से गाइडलाइन नहीं बना सकते हैं। सीजेआई ने यह भी कहा कि जब आप ये कहते हैं कि विपक्ष का महत्व कम हो रहा है तो इसका इलाज राजनीति में ही है, कोर्ट में नहीं। सीजेआई ने यह भी कहा कि कोर्ट के लिए तथ्यों के अभाव में सामान्य गाइडलाइन जारी करना खतरनाक होगा। दरअसल आपको बता दें, कांग्रेस के नेतृत्व में चौदह विपक्षी दलों ने केंद्र सरकार पर सीबीआई और ईडी के मनमाने इस्तेमाल का आरोप लगाया था। याचिका में इन दलों ने गिरफ्तारी, रिमांड और जमानत को लेकर नई गाइडलाइन जारी करने की मांग की थी। फ़िलहाल ये Supreme Court की ओर से बड़ा अपडेट आ गया है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि जब आप ये कहते हैं कि विपक्ष का महत्व कम हो रहा है तो इसका इलाज राजनीति में ही है, कोर्ट में नहीं। चौदह विपक्षी दलों की याचिका की पाँच बड़ी बातें आपको बता दें। गिरफ्तारी व रिमांड के लिए सीबीआई व ईडी अधिकारी ट्रिपल टेस्ट का इस्तेमाल करें। कोर्ट गंभीर शारीरिक हिंसा छोड़ अन्य अपराधों में गिरफ्तारी पर रोक लगाएँ। अगर आरोपी तय शर्तों का पालन नहीं करता तो उन्हें कुछ घंटों की पूछताछ या फिर हाउस अरेस्ट की अनुमति ही दी जानी चाहिए। जमानत एक अपवाद वाले सिद्धांत का पालन अदालतों द्वारा ईडी व सीबीआई के केसों में भी किया जाना चाहिए और जहाँ पर ट्रिपल टेस्ट का पालन किया गया है, वहाँ पर जमानत से इंकार किया जाना चाहिए। ये चौदह विपक्षी दलों की याचिका की पाँच बड़ी बातें थी। वैसे आपको बता दें, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सोमवार यानी तीन अप्रैल को सीबीआई की स्थापना के साठ साल पूरे होने के डायमंड जुबली प्रोग्राम में शामिल हुए। प्रधानमंत्री जी ने अपने 25 मिनट के संबोधन में सीबीआई के छह दशक के सफ़र और आगे आने वाली चुनौतियों को लेकर बात की। उन्होंने सीबीआई से कहा, आपको कहीं पर भी रुकने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने काम पर फोकस रखना है, कोई भी भ्रष्टाचारी बचना नहीं चाहिए। फ़िलहाल आपको बता दें, Supreme Court में चौदह विपक्षी दलों की याचिका खारिज हो गई है। सीबीआई और ईडी के मनमाने इस्तेमाल का आरोप था। सीजेआई ने कहा कि अलग गाइडलाइन नहीं बना सकते हैं। ये सबसे बड़ा अपडेट आ चुका है। इस खबर में फ़िलहाल बस इतना ही। हर तरह की काम की खबर और ताज़ा जानकारियों के लेटेस्ट breaking news अपडेट्स के लिए बने रहिए My Smart Guide पर।